नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब परिवार RAJASTHAN CLASSES पर। उम्मीद करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, आपका परिवार भी बेहतरीन होगा और ये दिवाली आपके लिए बेहतरीन हुई होगी। दोस्तों, आपके लिए कामनाएँ करता हूँ कि अगली दिवाली तक आप अपने परिवार के लिए सक्सेस को सरप्राइज़ के भांति रखें, ताकि जो है आपके परिवार के लिए खुशियाँ बटे और आप जो है जल्दी से जल्दी सक्सेस हो। चलिए दोस्तों, आज की क्लास को सुपर फास्ट करेंगे। राजस्थान जी के आप सबको जानकारी के डेली अपन पढ़ते हैं ये, और आज आपके लिए हिस्ट्री के मोस्ट इम्पोर्टेंट कहने वाले वो क्वेश्चन रहने वाले हैं। आज का पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन होने वाले दोस्तों, जो एग्जाम में पूछे जाने की प्रबल संभावना है हिस्ट्री के वो प्रश्न। देखिए, जयपुर नगर का नक्शा बनाने वाले जो वास्तुकार थे ना, वो कौन थे? ये आसान सा क्वेश्चन है दोस्तों, सी ऑप्शन आप सभी का सही उत्तर हो जाएगा। और आप सबको पता होगा ये जो थे ना, ये बंगाली वास्तुविद थे, ठीक है, ये बंगाली वास्तुविद थे दोस्तों, ध्यान रखना, इतनी सी चीज़ें ध्यान रखना। और इसकी जो नींव रखी थी ना, नींव रखी थी जयपुर नगर की, वो किसने रखी थी? वो पंडित जगन्नाथ ने रखी दोस्तों। किसने? पंडित जगन्नाथ ने रखी थी, ध्यान रखना। और 1727 में, ध्यान है सबको। अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़ के दूसरे साके में बहादुर शाह का मुख्य सेनापति कौन था? चित्तौड़ का दूसरा शाखा आप सबको पता है 1534-35 में हुआ था दोस्तों, आप सबको जानकारी होगी। इसमें जो, अ, बहादुर शाह जो था, ठीक है, बहादुर शाह ने आक्रमण किया था, उसमें रूमी खान इसका सेनापति था दोस्तों, रूमी खान, ठीक है, ध्यान रखना, ये ऑप्शन लॉक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है देवबोध। देखिए दोस्तों, देवबोध वे धर्मघोष किस चौहान शासक के दरबारी विद्वान थे? देवबोध वे, देवबोध वे धर्मघोष। कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा आपके लिए, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है और सभी का सही उत्तर होगा सी ऑप्शन, ठीक है, ध्यान रखना दोस्तों। मतलब मैं आपके लिए बता दूं, 1133 से लेकर 1155 तक रहा, रहे थे ये अर्णोराज, ठीक है, ध्यान रखना। और इसकी हत्या जो है इसके पुत्र ने की थी, आपको याद हो तो जगदेव ने। किसने की थी? जगदेव ने की थी और 1155 में की थी, ध्यान रखना दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का गुप्तकालीन मंदिर कौन सा है बताइए। राजस्थान का गुप्तकालीन जो मंदिर है ना प्यारे दोस्तों, मुकुंदरा का शिव मंदिर नहीं होगा, बूढ़ादीत मंदिर हो जाएगा, बाजरा नहीं होगा, इनमें से कोई नहीं, मतलब बी ऑप्शन सही उत्तर होगा आपका, बूढ़ादीत का, बूढ़ादीत का सूर्य मंदिर, ठीक है। ये कहाँ पर है? बोले सर ये जो है आ, मतलब कोटा में है ना, कोटा में ही है। और ये मुकुंदरा का शिव मंदिर ये भी कोटा में वैसे, ध्यान रखना दोस्तों।
अच्छा हाँ, मुकुंदरा का शिव मंदिर ये भी गुप्तकालीन है दोस्तों, ध्यान रखना। क्वेश्चन थोड़ा सा गलत टाइप जरूर हुआ है, दोनों चीज़ें ध्यान रखना दोस्तों, ठीक है, ए और बी। अगला क्वेश्चन है, राव मालदेव के समय जो है दिल्ली पर किसका शासन था? राव मालदेव के समय दिल्ली पर किसका शासन था बताइए। तो नागभट द्वितीय तो यहाँ पे होगा ही नहीं। बादशाह हुमायूं दिल्ली पर किसका शासन था? तो दोस्तों उस समय बादशाह हुमायूं का शासन था, ठीक है। और सिवाना में उस समय जो है, सिवाना के उस समय शासक जो थे वो थे डूंगर सी, राव डूंगर सी थे, ठीक है, ध्यान रखना। शेरशाह सूरी बाद में बना था और ये बाबर तो पहले ही हो गया था। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, राजस्थान में गुर्जर जाति का सबसे बड़ा तीर्थ स्थल कौन सा है? राजस्थान में गुर्जर जाति का सबसे बड़ा तीर्थ स्थल जो है वो कौन सा है? तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन सवाई भोज मंदिर, सवाई भोज का मंदिर, जो कि आप सब जानते हैं कि ये आसिंद में है। आसिंद कहाँ पर है दोस्तों? आसिंद भीलवाड़ा में है, ध्यान होना चाहिए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। और आगे बढ़ते हैं अगला, अच्छा हाँ ये तिलस्वा महादेव मंदिर ये भी भीलवाड़ा में ही, ध्यान रखना, ठीक है, ये भी भीलवाड़ा में ही है। अगला क्वेश्चन है, हरि मंदिर डूंगरपुर जिले के किस गांव में स्थित है बताइए दोस्तों। हरि मंदिर नामक जो एक मंदिर है हरि नाम से, ये डूंगरपुर के कौन से गांव में स्थित है? राजदरीबा, केसरपुरा, साबला या उपरोक्त सभी? उपरोक्त सभी तो होगा नहीं, साबला हो जाएगा दोस्तों राइट आंसर सी ऑप्शन, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। और साबला संत मावजी की, संत मावजी की जो है आ, क्या है, जन्म स्थली है, और वैसे देखा जाए तो कर्म स्थली भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि बप्पा रावल को चार्ल्स मार्टिल जो है ये किसने कहा था? चार्ल्स मार्टिल, मार्टिन है शायद, है ना, तो ये किसने कहा था? पंडित हीराचंद ओझा ने, चंद वरदाई ने, या सीवी वेद ने, या जेम्स टॉड ने? इसमें देखिए काफ़ी भाई बहनें क्या करेंगे, या तो हीराचंद ओझा बताएंगे या जेम्स टॉड बताएंगे, लेकिन सही उत्तर आपका सी ऑप्शन होगा। सातवीं शताब्दी की बात है दोस्तों, और उस समय जो है ना ये मार्टिल नाम से एक फ्रैंकिश फ्रांस का सेना का सेना का नेता था और राजनेता भी था, ठीक है, दोनों चीज़ें ध्यान रखना, और इसलिए बप्पा रावल को भी उसकी उपाधि मिली है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में भूमि शैली का सबसे पुराना मंदिर कौन सा है? भूमि शैली का सबसे पुराना मंदिर दिलवाड़ा जैन मंदिर तो है नहीं। वैसे दिलवाड़ा मंदिर की बात करें तो 1031 ईस्वी में इसका निर्माण हुआ था, विमल शाह ने करवाया था, आपको याद हो तो। भीम द्वितीय के सेनापति थे, सॉरी वो थे, क्या कहते थे उनको उस समय, महाजन, है ना, हाँ। और सिरे मंदिर ये भी नहीं होगा आपका, माँ महोदरी माता भी नहीं होगा, सेवाड़ी जैन मंदिर हो जाएगा। ये सेवाड़ी जैन मंदिर दोस्तों ये पाली जिले में है। कहाँ पर है सेवाड़ी जैन मंदिर? राजस्थान में भूमि शैली का सबसे प्राचीन मंदिर है, ध्यान रखियो। अगला क्वेश्चन है भैया, इनमें से किस महल का निर्माण जो है मिर्जा राजा जय सिंह ने करवाया था?
इनमें से कौन से महल का निर्माण मिर्जा राजा जय सिंह ने करवाया? मिर्जा राजा जय सिंह ने। तो दीवान आम भी करवाया, दीवान खास भी, सुख मंदिर भी। तो अपना राइट आंसर जो होगा वो उपरोक्त सभी हो जाएगा, डी ऑप्शन के साथ जाएंगे। अगला क्वेश्चन है रसिक प्रिया। देखिए दोस्तों, रसिक प्रिया में वीर राजा की उपाधि कौन से मेवाड़ शासक को दी गई थी? तो यहाँ पे आप सभी का सही उत्तर हो जाएगा महाराणा सांगा नहीं होगा, मोकल भी नहीं होगा, लाखा भी नहीं होगा। राणा हमीर को आ, क्या वीर राजा की उपाधि दी गई रसिक प्रिया में। और मेवाड़ का उद्धारक भी कहा जाता है, मेवाड़ का उद्धारक भी कहा जाता है, ठीक है। और दोस्तों ध्यान रखना, इनको ये क्यों कहा गया, क्योंकि एक युद्ध हुआ था सिंगोली नामक, सिंगोली नामक एक युद्ध हुआ था चित्तौड़गढ़ में, दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के बीच में और इनके बीच में, किसके, आ, हमीर के बीच में, इसलिए इन्हें रसिक प्रिया में वीर राजा की उपाधि दी गई है। अगला क्वेश्चन है, ब्रजनिधि नाम से ढूंढाड़ी व ब्रज भाषा में काव्य रचना कौन किया करते थे, ये आपको बताना है। बताइए दोस्तों, शानदार क्वेश्चन है। सवाई जय सिंह तो होगा नहीं, प्रताप सिंह को लॉक करेंगे, बी ऑप्शन सभी का सही उत्तर होगा। ये एक अच्छे कवि भी थे, अच्छे लेखक भी थे, ठीक है, और एक अच्छे आ, अपने बात करें तो शासक भी थे। ब्रजनीति मुक्तावली, ब्रज श्रृंगार और ब्रजनिधि पद, ये सभी इन्हीं के द्वारा लिखे गए। तो राइट आंसर अपना हो जाएगा बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, ऐतिहासिक युद्ध में से गलत तथ्य कौन सा है? इनमें से गलत जो ऑप्शन है ना वो कौन सा है दोस्तों, इनमें से क्या है, इनमें से ऐतिहासिक युद्धों के बारे में। तो दोस्तों बताइए राइट आंसर। खानवा युद्ध 1527 में हुआ था, सभी को पता है, है ना। इसमें खानवा युद्ध में बाबर जो है, बाबर से सांगा हारे थे। बाड़ी का युद्ध 1519 में हुआ था, सबको पता है, जो इब्राहिम लोदी हारा था इसमें। बयाना का युद्ध 1527 में हुआ था, जो कि इसमें वो हारा था बाबर, ठीक है। तो ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पे इनमें से कोई भी गलत तथ्य है ही नहीं, सब सही है। कृति जयसिंह कल्पद्रुम किस शासक के बारे में? देखिए कृति नाम, कृति जो है एक जयसिंह कल्पद्रुम है, ये कौन से शासक के बारे में है ये आपको बताना है। तो राइट आंसर आप सभी का मिर्जा राजा फर्स्ट तो होगा नहीं, ये सवाई जयसिंह सेकंड हो जाएगा, सवाई जयसिंह हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, सवाई जयसिंह हो जाएगा। और जो कि ये सेकंड थे, प्रथम तो आप सबको पता है। चलिए तो बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा यहाँ पे आप सभी का, ठीक है। और जयसिंह कल्पद्रुम की रचना किसने की थी ये भी तो पता होना चाहिए ना, ये की थी अपने पुंडरीक रत्नाकर ने, ठीक है, ध्यान रखियो। और कोई जानकारी और तो चलो, ये तो आप सबको पता ही है कि 1727 में इन्होंने जयपुर की नींव रखी थी, ठीक है, कब?
1727 में। माधो सिंह सेकंड ने जयपुर के किस स्थान पर चर्च बनवाई थी दोस्तों? चर्च बनवाई थी, ठीक है, तो ये आपको बताना है, जल्दी बताइए। आमेर, फुलेरा, जमुआरामगढ़ और सांगानेर, बताइए दोस्तों जल्दी से। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और सही जवाब होगा फुलेरा जंक्शन। वैसे आप सबको पता है जंक्शन प्रसिद्ध है फुलेरा का, राजस्थान का बड़ा माना जाता है वैसे, लेकिन ध्यान रखना दोस्तों फुलेरा यहाँ पे हो जाएगा राइट आंसर। फुलेरा में माधो सिंह सेकंड ने जयपुर के आ, मतलब फुलेरा पर जो है चर्च बनवाई थी, ध्यान रखना, ठीक है। और इनके शासनकाल की बात करें 1880 से लेकर, सॉरी हाँ 1880 से लेकर 1822, 1880 से लेकर, क्या हो रहा है, एक सेकेंड है ना, हाँ ये भी तकलीफ अभी कर रहा है, हाँ 1880 से लेकर 1922 तक, जहाँ तक मुझे याद है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ये इनका शासनकाल रहा था। और अगला क्वेश्चन है जगत निवास महल किसके द्वारा बनवाए गए थे? तो जगत निवास महल है कहाँ पर? ये पिछोला झील में बने हुए हैं, पिछोला झील में। अब आप कहेंगे सर ये कहाँ पर? अरे भाई साहब इतनी तो जानकारी रखोगे ना आप लोग, है कि नहीं? चलिए तो यहाँ पे राइट आंसर आपका होगा बी ऑप्शन, जगत सिंह द्वितीय हो जाएगा सभी भाई बहनों का। और एक जगत विलास नाम से एक, जगत विलास नाम से एक काव्य भी लिखा गया, आपको याद हो तो वो लिखा था नेक राम ने, ठीक है भैया। अगला क्वेश्चन है मारवाड़ में सामंत प्रथा का प्रारंभ किस शासनकाल में किया गया था? ये आपको बताना है। देखिए दोस्तों जल्दी से बताइएगा, सामंत प्रथा का प्रारंभ जो है ना किसने किया था? तो राव चूड़ा ने किया था। ए ऑप्शन लॉक हो जाएगा। राव चूड़ा जो थे ना राव वीरमदेव के पुत्र थे। किसके पुत्र थे? राव वीरमदेव के पुत्र थे दोस्तों। इनको मारवाड़ का प्रथम प्रतापी शासक कहा जाता है, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन है मेवाड़ के उमराव कौन कहलाते थे? बताइए दोस्तों, मेवाड़ के उमराव जो हुआ करते थे ना वो किसे कहते थे? हम उमराव कौन हुआ करते थे? राजकवि नहीं, वित्त मंत्री भी नहीं, संगीत ज्ञाता भी नहीं, मेवाड़ के सामंत जो हुआ करते थे वो उमराव कहलाया करते थे, ठीक है भैया, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है देखिएगा, अकबर ने पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में, तिरासी ईस्वी में जो है जोधपुर का शासक किसे नियुक्त किया था? राव चंद्रसेन को। नहीं साहब, इनकी तो कभी बनी नहीं है, कभी आ, मतलब छत्तीसरों आंकड़ो हो इनोर वास्ते मारवाड़ी में क्या के छत्तीसरों आंकड़ो इनोर है तो ठीक है। अकबर और चंद्रसेन ज्यों महाराणा प्रताप और अकबर यूं यूं छत्तीसरों आंकड़ो हो। और महाराजा जसवंत सिंह नहीं तो न, नहीं होगा, ठीक है, ये तो बाद की बात है।
अजीत सिंह भी नहीं होगा, ये होगा मारा मोटा राजा उदय सिंह, ठीक है भैया। और मोटा राजा के बारे में आपको बता चुका हूँ, इनको उपाधि थी इनकी मोटा राजा की, ठीक है, इनको मोटा राजा की उपाधि मिली हुई थी। ये कोई बाकी ऐसा नहीं था कि बहुत मोटे थे या फिर शरीर में मोटे थे, ऐसा नहीं था, ठीक है भैया। अगला क्वेश्चन है, ग्यारह सौ बानवे में पृथ्वीराज चौहान ने अंतिम समय तक अप-, अपने साथ किसे रखा था? वाह जी वाह, दिल जीत लिया। क्वेश्चन कितना शानदार है, देखिएगा, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और राइट आंसर बताइए। चंद बरदाई हो जाएगा। घनिष्ठ मित्रता थी भैया, घनिष्ठ मित्रता थी, ध्यान रखना ए ऑप्शन। ये इनके दरबारी कवि भी थे और इनके मित्र भी थे, किसके? पृथ्वीराज के, ठीक है। मारवाड़ी में क्या हो घनोड़ हती और बाकी जो हाथी ज रहा होता, घना घणकरा हाथी ज रहा होता, ठीक है, ठीक है साहब। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा, पृथ्वीराज तृतीय ने तुमुल युद्ध जो है किसके विरुद्ध किया था? तुमुल युद्ध जो है ना किसके विरुद्ध किया था? चंदेलों के विरुद्ध या भंडानकों के विरुद्ध या चालुक्यों के विरुद्ध या गैड़वालों के विरुद्ध? राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा चंदेलों के विरुद्ध। ए ऑप्शन को लॉक हो जाए, एक ऑप्शन को ए ऑप्शन को लॉक कर देंगे, ठीक है। मतलब सही से बोला ही नहीं जा रहा। तो देखिए महोबा चंदेल परमार, देखिए एक तो इसको अपन परमार दी भी बोलते हैं और एक बोलते हैं अपन परमाल, ये एक ही है, उसका नाम है, ठीक है। और ये चंदेल था दोस्तों महोबा का, ठीक है। ग्यारह सौ बयासी में इसको हराया था, सबसे पहला ये विरोध, आ, मतलब विरोधी आक्रमण था। अगला क्वेश्चन है, महाराणा अमर सिंह किसके पुत्र थे? सॉरी महाराजा अमर सिंह, महाराणा नहीं, महाराजा अमर सिंह। महाराजा अमर सिंह जो थे ये महाराजा जसवंत सिंह प्रथम के क्या थे? जल्दी बताइए। मोटा राजा उदय सिंह तो होगा ही नहीं, महाराजा गज सिंह हो जाएगा, सूर सिंह नहीं होगा। देखिए महाराजा जसवंत सिंह प्रथम के भाई थे, ध्यान रखना, <laughs> ठीक है, और गज सिंह के बेटे थे। तो गज सिंह के बेटे दो थे, जसवंत सिंह प्रथम और अज-, अमर सिंह। अमर सिंह रूठ कर जो है वहाँ पर चला गया था, अ, मुगल दरबार में। अगला क्वेश्चन है, नेपाल में गुहिल वंश की स्थापना किसने की थी? प्यारे दोस्तों बताइए, अच्छा क्वेश्चन है। समर सिंह तो होगा नहीं, कुंभकर्ण को लॉक करेंगे, बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। ठीक है भैया, नेपाल में गुहिल वंश की स्थापना किसने की थी? तो कुंभकर्ण ने की थी। ध्यान रखना दोस्तों, ये कुंभकर्ण वो नहीं था जो रामायण में दिखाया गया, वो नहीं था, ये कुंभकर्ण अलग था, ठीक है। तो बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। गुहिल वंश की स्थापना नेपाल में की थी। और देखिए समर सिंह के पुत्र थे वैसे ये, ठीक है। ये जो समर सिंह आप देख पा रहे हैं ये ऑप्शन में, समर सिंह के पुत्र कौन-कौन थे? एक तो कुंभकर्ण था जो नेपाल चला गया, और एक रतन सिंह था जो अलाउद्दीन से लड़ा था बेचारा, है ना। तो मतलब इनको रतन सिंह की बात करें तो ज़्यादा शासनकाल इनका रहा ही नहीं था, ध्यान रखना दोस्तों।
अगला क्वेश्चन इन्होंने बहुत स्ट्रगल किया था, मतलब रतन सिंह ने। तो अगला क्वेश्चन है, जालोर दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी द्वारा आक्रमण कब किया गया? 1309 में, 1311 में, 1313 में या 1315 में? तो प्यारे दोस्तों राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा बी ऑप्शन, 1311 ईस्वी में जालोर पर आक्रमण किया था वीरमदेव और कान्हड़देव ने, मतलब क्या किया था? केसरिया धारण किया था। अगला क्वेश्चन, प्रताप सिंह ने बुद्ध प्रकाश की उपाधि किसे प्रदान की थी? देखिए दोस्तों प्रताप सिंह जो थे ये जयपुर के शासक थे और इन्होंने बुद्ध प्रकाश की उपाधि जो धारण की थी, इन्होंने मतलब, अ, प्रदान की थी, वो किसे प्रदान की थी? तो आप सभी को पता होना चाहिए, चांद खान को दी थी दोस्तों। किसको? चांद खान, ठीक है। तो बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। चांद खान जो थे ना, ये इनके संगीत गुरु थे दोस्तों। कौन थे? संगीत गुरु। और काव्य गुरु कौन हुआ करते थे दोस्तों? काव्य गुरु कौन थे? ध्यान रखना दोस्तों, बता देना, सबको पता होना चाहिए कि काव्य गुरु जो थे इनके वो कौन थे। मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। अगला क्वेश्चन है, किसको फर्जंद और राजा की उपाधि दी गई है? इनमें से जो है किसको जो है फर्जंद और राजा की उपाधि दी गई? तो देखिए अकबर को, मान सिंह को, अकबर को नहीं, अकबर ने दी थी, अकबर ने दी थी। किसको दी थी? मान सिंह को दी थी दोस्तों। बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है। और भारमल को बिहारी मल भी कहा जाता है, बिहारी मल, ठीक है, बिहारी मल कहा जाता है, ध्यान रखना। और फिलहाल अपना बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। औरंगजेब ने माही मरातिब उपाधि किसे, किस बीकानेर शासक को दी थी? औरंगजेब ने दोस्तों माही मरातिब की उपाधि दी थी, वो कौन से बीकानेर शासक को दी थी ये आपको बताना है। राय सिंह तो होगा नहीं क्योंकि औरंगजेब के समय नहीं थे। महाराजा कर्ण सिंह नहीं होगा, अनूप सिंह हो जाएगा लॉक, ठीक है। बीकानेर के स्वर्ण मतलब चित्रकला का स्वर्ण काल इन्हीं के रूप में मनाया जाता है, वैसे माना जाता है, ठीक है। और इनके शासनकाल की बात करें तो सोलह सौ उनसत्तर से लेकर सोलह सौ अंठानवे, तो जिस प्रकार से वो उसका नाम क्या था, वो रहा था ना 1670 से सोलह सौ नहीं 1707 के आसपास तक तो ये रहा था औरंगजेब। तो इन्हीं का लगभग शासनकाल बैठता है, इसका भी, अनूप सिंह का भी, ठीक है। मतलब औरंगजेब का भी शासनकाल अनूप सिंह के लगभग बराबर ही बैठता है। तो ध्यान रखना दोस्तों, सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। डूंगरपुर में स्थित देव सोमनाथ का मंदिर है दोस्तों, डूंगरपुर में देव सोमनाथ का मंदिर है, कौन सी नदी के तट पर बना हुआ है? चोप नदी नहीं होगा, माही भी नहीं होगा, सरस्वती भी नहीं होगा, सोम नदी हो जाएगा। ये ऑप्शन लॉक हो जाएगा सभी का।
ये शिव मंदिर है, बारहवीं शताब्दी का बना हुआ है। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर आ गया है, देखिए जरा ध्यान दीजिएगा। परमार शासक कुमारपाल को किस चौहान शासक ने पराजित किया था? परमार शासक था जिसका नाम था कुमारपाल, और कुमारपाल को किसने पराजित किया था? तो विग्रहराज को लॉक कर देंगे, ठीक है। और ये परमार जो कुमारपाल था दिल्ली के तोमर, मतलब है ना, मैं आपसे बात करूं परमार शासक, हाँ ये परमार शासक जो थे ना, ये देखिए दोस्तों इनकी बात करें तो मुख्य रूप से चौहानों के ये विरोधी थे, ठीक है। तो इसको जो है विग्रहराज ने हराया था, और विग्रहराज ने और भी जो दिल्ली के तोमर शासक थे ना उसको भी हराया था विग्रहराज ने, ध्यान रखना, ठीक है। और इसी विग्रहराज ने गजनी शासक था खुसरू शाह, उसको भी हराया था। तो दोस्तों तीनों चीज़ें ध्यान रखना। एलो साहब लास्ट क्वेश्चन है यार, जवाब दे दीजो, बड़ो आसान तरीके हूँ दीजो, ठीक है। होरो होरो क्वेश्चन है और कितो होरो जवाब दो। देखो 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 नहीं किन्ने किन्ने ध्यान वे। राधा गोविंद संगीत सार की रचना किस जयपुर शासक द्वारा करवाई गई थी? किस जयपुर शासक द्वारा करवाई गई थी? तो माधव सिंह तो वही को नीला साहब, अपने अपने सवाई जगत सिंह भी को नहीं वे, सवाई प्रताप सिंह हो जावेलो, सी ऑप्शन लॉक हो जावेला, ठीक है। और देव ऋषि थे, देव ऋषि थे जिनका नाम था ब्रजपाल, ठीक है। ब्रजपाल भट्ट के, के निर्देशन में राजा राधा गोविंद संगीत सार की स्थापना, रचना करवाई थी सवाई प्रताप सिंह ने, ठीक है। अब आपको ये बताना कि तीस में से आपके कितने सही हुए। दोस्तों इतिहास के चुनिंदा क्वेश्चन थे ये, आपके एग्जाम में काफ़ी पूछे भी गए हैं, काफ़ी पूछे जाने की प्रबल संभावना भी है। उम्मीद करता हूँ आपको क्लास बड़ी अच्छी लगी होगी। जिस प्रकार से प्यारी प्यारी बातें करते हैं ना आप कमेंट सेक्शन में, इतनी ही प्यारी क्लास लगी होगी उम्मीद करता हूँ, है ना, करता हूँ साहब उम्मीद, क्योंकि, अ, इतनी सारी मेहनत करने के बाद अगर आपको क्लास अच्छी ना लगे तो फिर मेरी मेहनत का कोई मतलब कोई सार है ही नहीं, कोई औचित्य नहीं है। अच्छी लगे तो लाइक वाइक करना प्लीज़ दोस्तों। और हाँ, एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ जिसका आंसर आपको बाहर आके कमेंट सेक्शन में देना है और देना ही है। देखिए, बूंदी शासक विष्णु सिंह ने अंग्रेज़ों से संधि कब की थी, ये आपको बताना है। मैं आपको हिंट दे दूँ, अठारह सौ अठारह में की या अठारह सौ बाईस में की या फिर अठारह सौ सत्रह में की, ठीक है। ये अठारह सौ बीस को हटा देते हैं। अब बताइए कौन सा होगा राइट आंसर, आपको बताना है बारह के कमेंट सेक्शन में। और दोस्तों पहली बार हो RAJASTHAN CLASSES पर तो आपको बता दूं, डेली ये RAJASTHAN CLASSES पर राजस्थान जीके की रात को नौ बजे क्लास होती है और सुबह भारत सामान्य ज्ञान चल रही है क्विज। वेबसाइट पर क्लास नहीं ले रहा हूँ, क्लास से भी बेहतर वो क्विज आपके लिए चल रही है। अगर आप भाग लेते हैं तो बहुत बढ़िया, नहीं लेते हैं तो भी बहुत बढ़िया, क्योंकि आपकी इच्छा है साहब, है कि नहीं। चलो साहब, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम।